स्वागत है आप सभी का टॉप वन हिंदूस्तान चैनल पर एक बार फिर से तो आईए बात करते हैं ताजा मौसम अपडेट की साथ ही बारी सोर और अविस्टी होने की चेतानी दे डाली हैं तो दोस्तों मौसम से जुड़ी शंपून जानकारी जानने के लिए आप बस हमारे साथ वीडियो का अंत तक बने रहेगा लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आप से एक रिक्वेस्ट रहेगी कि अभी तक बताते हैं आपको ताजा मौसम अपडेट तो दोस्तों मौसम की जानकारी देने वाली स्काइमेट एजेंसी के अनुसार अगले 24 घंटों के दोरान तमिलनाडू, कैरल, लक्सर दीप, अंडनमान, निकोबा, दीप, समू और ओडिशा के कुछ हीशों में गरत चमक के साथ क लंग्य पश्चे मंगाल में भी बारिश की गदिविदियां बढ़ने की उमीद हैं, राजस्तान में भी धूल बरी आंदी चलने के साथ गरत चमक के साथ बहुत सारे गिर पड़ सकती हैं, और कहीं कहीं उलाव स्टी भी हो सकती हैं, 36 गर्ड के कानाटक के कुछ हिशों में चुटबट बारिश की संबावना है, उतर पच्ची में और उसे सटे मद्यबाद में तापमान में गिरावट देखने को मिलेगी, देश की राजदानी दिल्ली की मौसम की बात करे तो दिल्ली में 30-31 माई के बिच दिल्ली, नोड़ा, गुरुग्राम, गाजियाबाद, भ अलकी से मद्यम बारिश होगी, बारिश के साथ ही कुछ इस्तानों पर तेज बहुत सारे गिर सकती हैं, तेज हवाय चलने और बाजलों की गजना होने की संबावना है, चरम पर पहुंची गर्मी अब कम हो गई हैं, और लोगों को गर्मी से रात मिलनी शुरू हो गई हैं, अनुवान है कि दो जून तक गर्मी का परकोप नहीं दिखेगा, इसी तरह से बरकार रहेगी क्योंकि एक और दो जून को भी बारिश की संबावना हैं, हालांकि 31 मई के बाद बारिश की तिवरता काफी कम हो जाएगी, आपको बता देगी एक शक्रिय पस्चिम पहुचाओं और इसके परबाव से राजस्तान तथा आजपास के बागों पर एक चकरवाति हाओं का सेत्र बना हुआ हैं, इन सिस्टमों के कारण यहां पर मौसम ने करवट ली हैं, तीन जून से फिर से मौसम सुस्क और साफ होने की संबावना हैं, वहीं समय होगा जब गर्मी भी एक बार बढ़नी शुरू हो जाएगी, मद्यपरदेश की बात करें तो अगले दो दिनों तक मद्यपरदेश में छुटवट बारिश की संबावना है, पन्तू 31 माई को बारिश बढ़ेगी, तथा एक जून से चार जून के बीच मद्यपरदेश के कई जिलों म विशेश कर पस्ची में और दक्षिनी पस्ची में जिलों में तेज बारिश तता तेज हवाएं चलने की संबावना है, जिससे तापमान में भारिश गिरावट होगी और लूक अपर को लगबग समाप्त हो जाएगा, जून के पहले सब्ता में मद्यपरदेश के कई जिलो पस्ची में विख्षोव के सक्रिय होने की बात कही है, हिमालाई तरही शैत्रों में सक्रिय हो रहे पस्ची में विख्षोव के असर से परदेश के पूरूतर इलाकों में अंधर और मेग गरजना के साथ बहुत सारे गेने और पारे में गिरावट होने पर गर्मी से रात मि मिलने की उमिद्ध जताई हैं आपको बता दे कि बीका ने जोदपर हनुमानगर नागोर बाड मेर श्री गंगानगर अलवर भरतपूर दॉलपूर जैपूर शीकर स्वाई मादोपूर दोसा जुंजुनु करोली अजमेर कोटा बुंदी उदेपूर पीलवडा और चुतुर बाद दिप्शमू के कुछ हिशों में बारी से बहुत बारी बारिश होई हैं दक्षिनी असम मनिपूर मिजोरम तिरपूरा गंग्य पस्चिम मंगाल ओडिशा जारखन के कुछ हिशों उत्री चतिशगड और उत्री पूरी मद्यपरदेश पंजाब हरियाना और पस्चिम हिमाले बागों में हलकी से मद्यम बारिश के साथ एक दो इस्तानों पर तेज बारिश रिकॉर्ड की गई हैं उत्री पूरी राजस्तान उत्र परदेश और दक्षिनी अंत्री करनाटक के भी कुछ हिशों में हलकी बारिश होई हैं उत्र पस्चिमी के मैदानी इलकों में क आजा मौसम की जानकारी में से के जैहिन दन्यवाद